असलाम अलेकुम एब्रीबन कैसे हैं आप सब आई होग कि आप सब ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं तो अभी हो रहा है मॉर्णिंग का टाइम आग शाड़े च्छे बजे हैं और मैं अभी अपने बेटे का लंच बॉक्स पैक कर रही हूं और अपने हस्बेंट का भ व्लॉग और व्लॉग ये तो इत से एक दो दिन पहले की कुछ वीडियो पड़े हुई थी और मॉर्णिंग का शेडियूल सेम ही होता है अभी फिलहाल दो दिन से बच्चों के स्कूल ओपन हो गए हैं बट अभी मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूं मॉर्णिंग के सब चीजे सेटल करके उसको देनी होती हैं प्रोजेक्स बगएरा अकॉर्डिंग दू टाइन टेबल उसी साब से उसके प्रोजेक्स संबिट हो रहे हैं स्कूल में तो इसलिए थोड़ा सा एक्ट्रा टाइम लग जाता है फिर बच्चों को रेडि करना उसका लांच मैंने पहले का क्लिप एड़ कर दिया है तो अभी उसके बाद में मैं अपने हसन के लिए लंच पैक करने लगी थी तो मैं लगा रही थी घी रोडियों पे ताकि थोड़ी सॉक्ट रहें और वैसे भी गर्मियों में तो घी मैल्ट ही रहता है जमने की कोई टैंशन नहीं हो और मेरे हस्बेंड का लंच बॉक्स बहुत छोटा है इतना ही स्पेस है एक अगर अलग से मैं पैक करके देती हूं सैलेट वगएरा तो वो नहीं ले गर जाते हैं अगर इसी में एक एक्स्ट्रा कोई बॉक्स होता छोटा सा तो उसमें आप सैलेट वगएरा कुछ भी एक् उसके बाद में करने लगी थी ब्रेफस्ट की तयारी जैसे की मेरे बेटे को दूद के साथ रस खाने टोस्ट खाने पसंद है तो उसको मैं दूद के साथ तोस्ट ही देती हूं ताकि वो थोड़ा सा कुछ खाके जाए ऐसे खाली पेट में उसको नहीं बेज़ती हूं और यह मैंने उसका नाष्टा तयार कर दिया है सेम नाष्टा सेम पराठा वो पोर ही नहीं होता है और यह देखें मैंने इसको रेडी भी कर दिया है थोड़ी बैल्ट मुझे लूज लग लगी थी बट थोड़ा लोज ही रहनी चलिए और मैं हम्द को स्कूल जब भेशती हू होता है इन सभी जानवरों से कितना लगा होता है इनको अपने हाथे से खानक ला रहता है यह देखें और शायद से जिदिन की यह मैंने वीडियो ली है उसी दिन इस बखरी की कुर्बानी हो गई थी तो यह देख लें इतना प्यारा सा यह था क्यूट सा कुछ देर विंडो पर खड़े होने के बाद में थोड़ा रिलेक्सा फील होता है बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग सा वैदर होगा रहता है सुबह के टाइम होती है प्यारी-प्यारी हवा चली होती है आजकल और उसके बाद में आगे थी आंदर और मैंने पहले लेस गज़ी और उसके बाद में लगा दिया थी आज माशीन और मुझे दोने थे कापी सारे कपड़े जो की कटा हो गए दे ऐनको जो हो ने कुछ Buddh अबकरा होने कापड़ ऐता व हो पहले थोड़ा मैं लाइट कलर को खञले में बनाती हुं और कुछ प्राप्डे में धो भी चुकी हूं और ये देखें और आज इनकरों को दूने में काफी ज्याधर ताइम लगने वाला था और दो घूंते मुझे लग गए थे इनकरो नीचिकरकर देपर को सभी को वाश करने में और कपड़े धोने के बाद में चार्यर के अच्छ चीन में शायद कुछ गड़पड हो गई थी फिर मेरा हस्बेंड ने उसे ठीक किया था खोल के देखा था उसमें कोई नहीं हो गी थी कोई पार्स उसका कट हो गया था अंदर से तो फिर उन्होंने वो ठीक किया था बाकी ड्रायर ना चलने से इस मोसम में बहुत ज्यादा प सिर्फ मोप में सबसे लास्ट में लगाती हूँ नहीं और ये देखें अब उसके बाद में थोड़ी देर पहले मेरे हजबेंड ने उसको चेक किया मशीन को फिर उसका पार्स लेकर आये थे शाम में और तब इसको ठीक किया था ये देखें ग्रायर का कोई पार्ट खराब हो गया था तो वो लेकर आये थे और इसको ठीक किया था फिर से और मशीन की हो तिंसे ऐले पार्म सबस्ति, यह यह 딱히 तो मेजा का पर अच्छ क्प्डों के समय होरना और भी ज्ला सबस्थ, हरती हाई一ए यह फिर बाइप कपड़े लिए के लिए देखें यहां पर मैंने कुछ कोफड़े डाले हुए हैं टलख़ हो गया आज़ो कि अभी बखे राते हैं जो कि मैंने यहां सामने वाली चट पर टलवाए यह कैंने वहां पर भी सारी रस्चियां फुल होगी थी मैंसले जो अच्छे क्रो कर रहे तर यह मेंगो थे तो आपके भूब को जो कभी कभी ठेली पर यहां पर बिखने के लिए आते हैं और उसके बाद में मैं बनाने लगी थी यकनी जो कि मैंने कुकर से अगर आच्छे से बोस्ट करके रख लिया था और इसमें में सारे मसाले इसमें डालने लगी थी इस ही आडिया था तुक्र को कर दिया था कर वर का देखे वक्सका तरी कि अभी है जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं और यह एक इसमें लैसुन था जो मैंने साबुत ही इसमें डाला था तो मैं इस तरह से उसको निकाल के डाल देती हूं इसका पेश्ट सा बन जाता है जब यह अच्छे से बॉल हो जाता यह अखनी में तो मैं इसे फैक्ती नहीं ह यह तो मैं बनाने लगी थी ता तो मैं इसके लिए यह मसाड़े पीस रहे थी अमिक्सी में युआ भी मिर्जे मीर्च में जो मैंने ली ती 5-6 अरी मिर्च में ली थी और इनको भी मैंने दर्दरा सा पीसा था जादा मैंने इसमें पानी ही नहीं डाला था सबसे पहले मैंने इस दिश में कुछ Kटड़े मसाले डाले थे marrying the first Yup देखा़ में अबनाली ताहिका- में बाइल के रखता इता वियुक्रोटा के सह starring कर दावा के प्ाया-धाद में बनेडेत कि ब्लाटा डाली कि अबनाली यहां यहां। बिर्यानी और दलीम जो की बहुत ही ज्यादा टेस्टी उन्होंने बना कर भेजी थी और बहुत ज्यादा मज़े की यह लग रही थी यह देखें और मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ पहले मैंने जाके थोड़ा सा खाया और फिर इसके बाद में फिर से मैं अपनी डिश को कंप हुआ था और इसको करने लगी थी में डिश आउट इसके बाद हमने खाया था शाम का खाना और अगर आज की आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हूँ तो प्लीज दू लाइक शेयर कॉमेंट और सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल मिलती हूं नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए अल्ला हाफीज दौाओं में याद रखें